अरे जब बीजेपी चाहे राज सरकार में रहे या केंदर सरकार में रहे पेपर लीक होना ही है वो तै है और जनलोगों ने भविश्च के साथ खिलवार किया है लगबग पचास लाख जो बच्चे हैं उन लोगों के भविश्च के साथ इन लोगों ने खिलवार किया है और लगतार जो है हम लोग तो मांग करते रहें कि रद कर दिया जाए इस चीज़ों को क्योंकि साथ तोर पे जो है जहां भी बीजेपी शाषित राज्ये हैं चाहे बिहार हो गुजरात हो या हर्याना हो इन तीनों जगा जो है पेपर लीक हुआ है तो हम लोग ही नहीं बलकि कोट का अपना फैसला है और कोट का अपना निंदा है तो अपना स्वागत हम लोग करते हैं अरे आप देखिए राजिस में सरकार उनकी केंदर में सरकार उनकी जाच एजेंसियां उनकी हम ही कहते हैं मुकमती जी को बुला ले मेरे साइक को अरे चाहे पीए हो पीए सो कोई हो बुला करके पूछ ताच कर ले कोई अगर बात है तो लेकिन जो उपमुख मंत्री लोग जो सवाल उठा रहे हैं यो यू तो आज तक कहा नहीं है इस बात को ले करके इनको तो रिपोर्ट करता है नहीं इस तो बिना ग्यान है इन लोगों को ग्यान नहीं है जब महें में जब औरेस्टिंग वहता तब सेम लोग आवाज उठा रहे हैं भई कि कारवाई करनी चाहिए जिस इंजीनर की बात कर रहे हैं यही लोग अर्बन डेवलप्ट में लाय थे जलसन सादन से थोरा ज्यान प्राप्त कर लेना चाहिए इन लोगों को यह लोग जो किंग पिंग जो है पेपर लिग के उन लोगों से इशु को डाइवर्ट करना चाहते हैं जो आमित आनन्द है जो आपका नितीश कुमार है यह कौन लोग है इनको क्यों बचाना चाहते हैं क्यों ही लोग जो है डाइवर्ट करने इशु को तो इशु को जो है डाइवर्ट नहीं करना च जो भी King Pink है कल मनोज जहार जी ने पर प्रेस कॉंफरेंस करके तस्वीर साजा कर दी है अगर कोई दोशी हो उसको बुला के पूछने में क्या दिकत है बुलाए गिरफतार करें हमको क्या दिकत है अब ही कह देते हैं मुखमांती जी को बुला ले और जिसको एओ यू रिपोर करता है उसको को ज़्यानने है कि अए बंदये को बात ते बता है चलता नहीं देखीन को रिपकिते जो भी मामुला है इए स्चीज को आ ज predicting तो सब पता चली जाना जो लोग मेरा नाम घशीतना चाहते हैं मेरे प्येरीगा घशीत note किसी फाइदा होने वाला निए जिस तो बेनेफिशरी हो सकता है बेनेफिशरी हो सकता है लेकिन पेपर लिग का मास्टर माइंड तो आमें तानंद है नितीश कुमार है उसमें करवाई करनी चाहिए जब यह शिक्षा वाग में जब नौकरिया निकली थी प्यप्यसी वाली तीसरी वाल जो रध हुआ उसके जो प्राधी लोग जो है जो पेपर लिग कराए थे वो तो बाहर बाहर घूम करके बिना जेल गई बेल करा लिए तो हम लोगों को सबका जानकारी है ऐसा नहीं है कि क्या है नहीं है यह सबसे कुछ होने वाला नहीं है देश की जनता जानती है जब जब बीजेपी सत्ता में आ किसी बार दो हम कुछ बोल ही नहीं लेकिन प्रदान मंत्री स्थे आये हैा कि घै सबलाब के गिलिया है कि आप देखे ड़े आज बेसा हो गया जब से आया है प्रदानमंतr dzr कुछे अब परधान मंत्री जीर्द मामने कनी चुपी साधे जो